अस्सलाम friends, welcome back to top smarties drama serial Tera Waada. नागिन की तरह मारिया को भी अपने बच्चे से हाथ धोना पड़ा, लेकिन दोनों ही समझ ही नहीं पा रही कि ये तो मकाफात है। कुदरत को ही उन पर गुस्सा आया कि कुदरत ने उनको दी हुई खुशियाँ भी छीन ली, लेकिन अभी तक दोनों को ही समझ काफ़ी देर से आएगी। सारा ने मारिया को समझाना भी चाहा, क्या पता साइम से गलती हुई हो, उसने जानबूझकर ये सब कुछ ना किया हो। तो मारिया तो सारा पर ही चढ़ दौड़ती है, इसलिए सारा को तो चुप ही रहना पड़ा, क्योंकि सारा को अपने घर के भी अब बहुत से मसले हैं, क्योंकि आजकल अली काफ़ी परेशान रहता है। सारा से कहने लगा, मेरी परेशानियों में तो दिन ब दिन अजाफा ही होता जा रहा है, समझ नहीं आ रहा कि मैं किराया कहाँ से दूंगा और फिर बिल्स कैसे जाएंगे। अब सारा ही है जो मेके के साथ साथ अपने घर को भी संभालेगी, अली की हिम्मत भी बनेगी। ऐसे ही उसे माँ को देने के लिए कम पैसे बचे तो माँ भी सुना देती है। ऐसे तरस तरस कर जीने से बेहतर फिर रेहान नहीं था, रेहान के साथ ज़िंदगी गुजार लेती तो ज़्यादा अच्छा था ना। अब तो माँ ने सारा के जख्मों को जैसे कुरेद दिया हो। अब ये जख्म भी तो माँ के अपने दिए हुए हैं। सारा ने कौन सी अपनी मर्जी से अली से शादी की जो माँ इस तरह से ताने दे रही है। लेकिन फ्रेंड्स, अब तो ड्रामे में बहुत ही ज़बरदस्त ट्विस्ट आने वाला है, क्योंकि रेहान की वापसी जो हो गई, फिर अली के पास अब रुपया पैसा रहा नहीं, तो भला माँ को अली की क्या ज़रूरत, उसे तो वो दामाद चाहिए था जो खाता पीता हो, अच्छी सी जायदाद हो। ऐसे में रेहान जो वापस लौटा है तो काफ़ी अमीर है। निगहत बेगम की तो राल ही टपकने लगेगी। अब वो कोशिश करेगी कि सारा और अली में बदगुमानियाँ पैदा करे, इन्हें एक दूसरे से दूर कर दे ताकि रेहान के करीब हो जाए सारा, और फिर वो रेहान से सारा की शादी कर देगी। इसी तरह ही वो अली को बताएगी कि रेहान और सारा एक दूसरे को बहुत पहले से पसंद करते थे। माँ तो इन दोनों की मंगनी के बारे में भी बता देगी, क्योंकि माँ यही चाहती है कि अली भड़क उठे और भड़क कर सारा को तलाक दे दे ताकि खाता पीता जमाई उन्हें फिर से मिल जाए। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ तो हम आने वाली एक साथ में देखेंगे, लेकिन अभी हम देखेंगे कि सारा ने रेहान को देख लिया और देखते ही वो तो सकते में चली गई, उसे अपना माजी याद आ गया। तभी रेहान सारा को बताता है कि वो अब पाकिस्तान वापस आ चुका है, यहीं पर रहेगा। तो सारा भी कहने लगी, कभी चले जाते हो कभी आ जाते हो, तुम्हें वापस नहीं आना चाहिए था। अब सारा जो कि रेहान को बेपनाह चाहती थी, वो रेहान की जुदाई को बहुत मुश्किल से भूल पाई थी, लेकिन अब जो रेहान सामने होगा तो भला कैसे वो इसकी तरफ नहीं खींचेगी। लेकिन फिर भी सारा अपने रिश्तों में बहुत ईमानदार है, वो अली को कभी भी धोखा नहीं देगी। ये माँ ही है जो इन दोनों की राहें जुदा करने के बारे में ही सोचेगी। दूसरी तरफ जो मारिया घर आई तो साइम उससे माफ़ी मांगना चाहती है, उससे बात करना चाहती है, लेकिन उससे पहले ही बिलाल ने अपना फैसला सुना दिया।
हम आपके साथ नहीं रहना चाहते। आपकी वजह से मेरा बच्चा ज़ाया हो गया, मैं और नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसलिए मैं बहुत जल्द ये घर छोड़ दूंगा। साइम रोती रही, अपने भाई को यकीन दिलवाने की कोशिश करती है, लेकिन भाई बीवी की ज़बान बोलता है, खुद ना कुछ सोचता है ना समझता है। जिस बहन के साथ सारी उम्र गुजारी, क्या उसे लगता है कि वो बहन इतनी जालिम भी हो सकती है? बिलाल ने जो फैसला किया कि वो ये घर छोड़कर जाएगा, तो मारिया कह देती है नहीं, हम ये घर छोड़कर नहीं जाएंगे, आपको जाना होगा। अब वो खुद तो ये घर छोड़कर नहीं जाएगी, साइम को ही भेजेगी ताकि साइम यहाँ से चली जाए। वैसे तो अच्छा ही हो कि साइम मारिया के पास से चली जाए, क्योंकि मारिया के अगर पास रहेगी तो हमेशा दुख ही इसका मुकद्दर रहेंगे, वरना तो ये कुछ दिन के लिए रोएगी, उसके बाद शहीर इसे संभाल ही रहेगा। फिर इसकी ज़िंदगी मारिया और नगीन से ज़्यादा अच्छी होने वाली है। वो कहते हैं ना, स्याह काली रात के बाद सुबह भी बहुत ही शानदार होती है, तो बस साइम की ज़िंदगी में वो सुबह शाहीर की सूरत में होगी। फ्रेंड्स, आने वाली एपिसोड का ये छोटा सा review अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।